नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आगे सभी लाइव शेयर कर दीजिए वीडियो को। आज हम बात करेंगे राजस्थान की राजव्यवस्था, और आपको पता ही है कि राजव्यवस्था के जो प्रश्न होते हैं वो नारायण जी सर के द्वारा तैयार किए जाते हैं। अब उनकी क्लासेस तो हो नहीं सकती लॉकडाउन के कारण, तो हम क्या करेंगे, संविधान के यानी पॉलिटिकल का जो पार्ट है उसको हम प्रश्न पत्रों के माध्यम से ही पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो आज का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, मंत्रिमंडल सचिवालय का राजनीतिक प्रमुख होता है। मैं इसकी व्याख्या भी करूंगा सभी प्रश्नों की, वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखना। आपकी आई टेस्ट के लिए एक प्रश्न रखा गया है, देखते हैं कौन जवाब देता है। मुख्य सचिव, मुख्यमंत्री, सचिव मुख्यमंत्री या राज्यपाल। इस प्रश्न का जो उत्तर होगा बताइए। जय हिंद, सभी वीडियो को शेयर कर दो। नमस्कार भाई सभी को। जोधपुर, बाड़मेर, राजस्थान वासियों, सभी रणबांकुरों मेरे, जल्दी से जल्दी शेयर करो। इस प्रश्न का उत्तर होगा मुख्यमंत्री। क्या होगा? मुख्यमंत्री। अगर प्रश्न आ जाता है, ये तो पूछा है राजनीतिक प्रमुख कौन होता है मंत्रिमंडल सचिवालय का, ठीक है। अगर आ जाए प्रश्न कि प्रशासनिक प्रमुख कौन होता है, आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए प्रशासनिक प्रमुख, गुरुजी फिर के उत्तर कर गावांगा, फिर उत्तर करके आओगे प्रशासनिक प्रमुख का आप मुख्य सचिव। यानी मंत्रिमंडल सचिवालय का राजनीतिक प्रमुख मुख्यमंत्री होता है, जबकि प्रशासनिक प्रमुख मुख्य सचिव होता है। आज थोड़ी तबीयत खराब है तो थोड़ा ध्यान देना आप। राज्यपाल की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? अनुच्छेद एक सौ तिरपन, एक सौ चौवन, एक सौ पचपन, एक सौ छप्पन। कल के लिए आपको बता देता हूं, कल किसान आंदोलन से संबंधित टेस्ट पेपर होगा, वो ध्यान रखना। पीडीएफ आपको TELEGRAM से मिल जाएगी, TELEGRAM जिसने ज्वाइन नहीं कर रखा है वो TELEGRAM ज्वाइन कर ले। इसका उत्तर होगा अनुच्छेद एक सौ तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन। बताओ, राज्यपाल की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? सर जी राज्यपाल की नियुक्ति करे कौन है? अरे राज्यपाल की जो नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति करता है। कौन करता है? राष्ट्रपति। यानी भारत का पहला नागरिक किसकी नियुक्ति करता है? राज्य के पहले नागरिक की। बात पहले खत्म होगी। दूसरी, यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अर्थात उनकी इच्छा के अनुसार ही पद पर रहता है। राष्ट्रपति चाहे जब तक वो रहे इनके प्रसाद पर्यंत तक, और इसकी इच्छा के अनुसार ही ये पद पर रहता है। ये किस आर्टिकल के तहत की जाती है? तो उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ पचपन। क्या हो जाएगा? एक सौ पचपन। नेक्स्ट प्रश्न, राज्य मंत्री परिषद की बैठकों की अध्यक्षता व उसका कार्य संचालन किया जाता है राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा, राज्य के राज्यपाल द्वारा, विधानसभा अध्यक्ष द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा। यह बी पार्ट पुलिस के लिए बहुत जरूरी है, पटवार के लिए और रीट वालों के लिए भी है, तो इसको ध्यान से आप सुने। पहला प्रश्न आपसे आज का मैं पूछता हूं कि भारत का पहला सूर्य मंदिर कहां पर है? भारत का पहला सूर्य मंदिर कहां पर है, ये आपको कमेंट करके बताना है। दूसरा, भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है, ये आपको बताना है। ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा वो मैं आपको बता देता हूं। राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा। राज्य मंत्री परिषद की जो बैठक होती है, ठीक है, उसमें राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा, क्योंकि मुख्यमंत्री राज्य मंत्री परिषद का मुखिया होता है। राज्य मंत्री परिषद का मुखिया कौन होता है भाई, आपसे प्रश्न पूछा जाए, क्योंकि अध्यक्षता आ गई ना, उसका कार्य संचालन मुख्यमंत्री द्वारा किया जाएगा। प्रश्न ऐसा भी आ सकता है, राज्य मंत्री परिषद का मुखिया कौन होता है, तो थे बता दियो गुरुजी के मुख्य मुख्यमंत्री हुआ है, वो याद रख लियो मुख्यमंत्री। यानी अभी अशोक गहलोत जी है वो हमारे राज्य मंत्री परिषद के क्या है, मुखिया है। ठीक है, उन्हीं के द्वारा अध्यक्षता व कार्य संचालन किया जाता है। राज्य विधान परिषद का सदस्य होने के लिए आवश्यक है कि व्यक्ति की आयु, राज्य विधान परिषद के लिए कितनी आयु होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष, पच्चीस वर्ष पूर्ण हो चुकी हो, तीस वर्ष पूर्ण हो चुकी हो, पैंतीस वर्ष पूर्ण हो चुकी हो, इक्कीस वर्ष पूर्ण। गुरु जी वो तो थे ओखो ही प्रश्न पूछ लियो, ओखा प्रश्न को नहीं, सोखा सोखा ये पढ़ो थे किन्ने ध्यान रखो। राज्य मंत्री परिषद के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? जबकि मैं आपको यह बता देता हूं, राज्य विधानसभा के लिए पच्चीस वर्ष की आयु होनी चाहिए। किसके लिए? राज्य विधानसभा। ये साथ साथ में एक्स्ट्रा बातें नोट करते रहो। राज्य विधानसभा के लिए, ठीक है। प्रश्न आता है राज्य विधानसभा के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो 25 वर्ष होनी चाहिए, जबकि राज्य परिषद के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष पूर्ण हो चुकी हो। इस प्रश्न का उत्तर ये सही होगा। तो हम दोनों बातों याद कर, कर रहे हैं ना, राज्य मंत्री परिषद और विधानसभा के लिए भी, ठीक है। राज्य विधानसभा के लिए 25 वर्ष। राज्य मंत्री परिषद के सदस्यों की नियुक्ति की जाती है, यानी जो राज्य मंत्री परिषद के अंदर जगह मंत्री हुए नहीं, आगे नियुक्ति करे कौन है? मुख्यमंत्री करेगी या विधानसभा अध्यक्ष करे या राज्यपाल करे या राष्ट्रपति करे? बताओ मुख्यमंत्री कौन करे? तो ध्यान पढ़ो, राज्य मंत्री परिषद के सदस्यों की नियुक्ति, राज्य मंत्री परिषद का मुखिया मुख्यमंत्री होता है, ठीक है।
नियुक्ति कौन करेगा गुरुजी? नियुक्ति थे बता दो। अरे राज्यपाल करता है, और राज्यपाल की नियुक्ति कौन करे? राष्ट्रपति करे। अभी तो बात करेंगे अनुच्छेद 155 के अंदर करेंगे, आ चीज भी ध्यान रखियो, ठीक है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? राज्यपाल। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से मुख्यमंत्री का कर्तव्य होगा कि मंत्री परिषद द्वारा राज्य के प्रशासन से संबंधित मामलों के लिए गए लिए गए सभी निर्णयों के प्रस्तावों के बारे में राज्यपाल को सूचित करेगा। राज्यपाल द्वारा राज्य के प्रशासन से संबंधित मामलों में सूचना मांगने पर सूचना देना। ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। अगर आपको कोई पॉलिटिकल का प्रश्न समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट कर दिया करो। नारायण जी सर जब भी वो कमेंट को देखेंगे वो रिप्लाई जरूर करेंगे। उनके जितने भी वीडियो हैं आप उन्हीं वीडियो पर कमेंट किया करो। जियोग्राफी और पॉलिटिकल के मैं बार बार कहता हूं कि उन्हीं के वीडियो पर कमेंट किया करो। मेरे से जियोग्राफी और पॉलिटिकल के आप बीच बीच में प्रश्न पूछते हो, कई विद्यार्थियों की ये भी शिकायत आती है कि सर आप रिप्लाई नहीं करते हो। तो देखो आपको भी पता है कि आप कितने सदस्य हो, सबको रिप्लाई मिलता है। अब कोई गुड मॉर्निंग रोज को गुड मॉर्निंग कहे तो गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग का क्या रिप्लाई करूं बताओ। जो लगता है रिप्लाई योग्य तो मैं जरूर करता हूं। अगर ऐसे आप नाराज होते हो तो नाराज हो सकते हो, क्योंकि एक इंसान सभी को खुश नहीं रख सकता, ये आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूं। बाकी कमी तो भारतीय अरे अपने जो है वो किसी में भी निकाल सकते हैं। मान लो सचिन तेंदुलकर बढ़िया खेलने लाग रहे हो, एक दिन बढ़िया ना खेला तो कह देगा नान बिन तो खेलना ही कोनी है, बन तो मैच हरा दियो। विराट कोहली का तो आ तो कमी तो निकले ही निकलेगी, चाहे मैं थारे लिए कितना ही बढ़िया कर लूँ। थे लास्ट में एक बार तो आप बात कह ही जाओगा ना जी बे तो खड़ूस है, अकड़ू है, रिप्लाई कौन दे है, खड़क सिंह नाम है, थारो जी करे बिया नाम लाग लिया करो, लेकिन पढ़ाई पर थे जरूर ध्यान दिया करो। निम्न में से मुख्यमंत्री का कर्तव्य होगा, इस प्रश्न का उत्तर है ए और बी दोनों। मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद द्वारा राज्य के प्रशासन से संबंधित मामलों के लिए ये सभी निर्णयों के प्रस्तावों के बारे में राज्यपाल को सूचित करेगा। दूसरी बात जो लिखी है कि राज्यपाल द्वारा राज्य के प्रशासन से संबंधित मामलों में सूचना मांगने पर मुख्यमंत्री सूचना देता है। सूचना मांगने पर सूचना देना यह कार्य किसका होता है? मुख्यमंत्री का होता है, मुख्यमंत्री का। ये भी ध्यान रखना, अगर राज्यपाल मांगने लग रहे है तो सूचना कौन देगो? मुख्यमंत्री देगो। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। किस अनुच्छेद में मुख्यमंत्री का राज्यपाल को सूचना देने का कर्तव्य होगा? अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, एक सौ चौसठ, एक सौ छियासठ, एक सौ सड़सठ। और ये बार बार कई कमेंट करते हैं गुरुजी थे भगवान हो मसीहा हो। देखो ऐसी कोई भी बात नहीं है, मुझे ना कहा करो, मुझे ये चीज़ें पसंद नहीं है। बार बार कई ऐसे कहते हैं सर गरीबों के लिए, गरीब हैं हम, ये गरीब है। अपने आप पर मत रो, गरीब पैदा होना तुम्हारे नसीब में नहीं था, लेकिन गरीब अगर मर गए तो तुमसे कमजोर इंसान मैं नहीं मानूंगा किसी को, ठीक है। जो जैसा बनाया, हम मध्यम वर्गीय परिवार के लोग हैं, हमें किसी मोटिवेशनल की जरूरत नहीं होती है। मीडियम परिवार का लोग कभी भी किसी मोटिवेशनल की आवश्यकता नहीं है। मोटिवेशनल की आवश्यकता या तो मोटा लोगों ना है, क्योंकि बे डिप्रेशन में जावे, आप तो जी हाँ भी यही देश यहाँ, ठीक है। तो इस प्रश्न का उत्तर है राज्यपाल को सूचना देने का कर्तव्य है। वीडियो थे शेयर कर दिया करो। सब्सक्राइबर आजकल क्या हो रहे हैं, पहले पंद्रह सौ होता दिन में, तो मैं एक कमेंट करियो भाई आजकल कम हो गया, तो एक क्या थे बढ़िया कौन पढ़ाओ, ठीक है भाई आजकल सौ हो रहा है तो सौ ही ठीक, सौ जने जुड़ेंगे वो भी ठीक है, बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है, एक दिन तो किया राजा बन जाओ। इसका उत्तर होगा अनुच्छेद एक सौ सड़सठ। राज्य मंत्री परिषद में जो निर्णय लिए जाते हैं, राज्य नोट कर लो, राज्य मंत्री परिषद, राज्य मंत्री परिषद में जो निर्णय लिए जाते हैं, निर्णय लिए जाते हैं, निर्णय लिए जाते हैं, उनकी सूचना मुख्यमंत्री राज्यपाल को देता है, उनकी सूचना मुख्यमंत्री राज्यपाल को देता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न, राज्यपाल और मंत्री परिषद के मध्य की कड़ी मुख्यमंत्री होता है। अब बात हम सही लगेगी। दूसरो कारण है मुख्यमंत्री राज्य मंत्री परिषद का प्रमुख है। इस प्रश्न का उत्तर नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर दीजिए। भाई ये प्रश्न तो आरएस के अंदर आवे, पटवार के अंदर भी आसी, अधीनस्थ बोर्ड है, पेपर में आएगा जरूर, लेकिन पुलिस के अंदर मैं नहीं मानता ऐसा आएगा, फिर भी आप देने, उत्तर देने की कोशिश करो। ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या है। ए और आर दोनों सही है किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। ए सही है किंतु आर गलत है, और ए गलत है किंतु आर सही है। गुरुजी के बतावा था, पजल करके रख दियो, पजल तो मैं भी हो जाऊं जब मैंने प्रश्न ऐसा ऐसा भेजे है नारायण जी। तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो देखो मैं बताता हूं। राज्य मंत्री परिषद में जो भी निर्णय लिए जाते हैं उनकी सूचना मुख्यमंत्री राज्यपाल को देता है। ठीक है, अब बात आप अभी करके गए यहाँ, अर्थात हम कह सकते हैं राज्यपाल और मंत्री परिषद के मध्य की योजक कड़ी कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। अब बात बिल्कुल सही है। तथा राज्य मंत्री परिषद का प्रमुख मुख्यमंत्री होता है। राज्य मंत्री परिषद का प्रमुख कौन है? मुख्यमंत्री। अब बात भी आप पहला पढ़ चुके हैं, अरे दोनों प्रश्न ही पहला पढ़ चुके हैं और फिर थे कह रहे ओखो लाग रहे हो प्रश्न। अरे उत्तर की है ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या है। यानी राज्य मंत्री परिषद में जो भी निर्णय लिए जाते हैं उनकी सूचना मुख्यमंत्री किसको देगा भाई? राज्यपाल को देगा। अर्थात हम क्या कह सकते हैं कि राज्यपाल और मंत्री परिषद के मध्य की योजक कड़ी कौन हुआ? मुख्यमंत्री हुए गुरुजी। और राज्य मंत्री परिषद का प्रमुख कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। दोनों प्रश्नों की बात पहले कर चुके हैं। नेक्स्ट प्रश्न मान लो, ओ लियो, कर लियो बात। फिर भी सोई प्रश्न, राज्य स्तर का कोई भी मंत्री अपने पद पर तब तक ही बना रह सकता है जब तक उसे मुख्यमंत्री का विश्वास प्राप्त हो। किसी मंत्री के साथ मतभेद होने की स्थिति में मुख्यमंत्री उससे त्याग पत्र मांग सकता है अथवा राज्यपाल को उसे हटाने, पदच्युत करने की सलाह दे सकता है, यानी हटाने की बात कर सकता है। इस प्रश्न का उत्तर नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर दीजिए। आज तबीयत ज़्यादा खराब है भाई, लेकिन पढ़ाना बहुत ज़रूरी है। मैं रहूं ना रहूं तुम्हारी, मैं आगे के बताऊं थान भूल गयो, ठीक है, तो याद करूं, मैं रहूं ना रहूं लेकिन मेरी आवाज़ तो ज़रा गूंजेगी। पहले तो कोई नहीं जानता था, लेकिन अब तो है कि जाना ज़रूर एक दिन तो नाम आपनो भी होवेगो। क्योंकि पाँच महीने पहले मैंने कमेंट लगाया था, किसी ने कमेंट किया था कि सर अरे आपके पढ़ाने में ना जो आप क्या अलग अलग टॉपिक पढ़ाते हो तो स्टूडेंट टूट जाते हैं, आप क्रम से नहीं पढ़ाते हो। मैंने उस कमेंट का रिप्लाई दिया था, आज TELEGRAM पर वो फोटो भी डालूंगा, पाँच महीने पहले की है, कि एक दिन मेरे वीडियो को लोग देखेंगे। और उसके नीचे मैंने ये भी लिखा था कि जिसको सिलेक्शन चाहिए वो ज़रूर देखेगा। और आज आप लोग इतने लाइव आते हो, आप पढ़ते हो, आप लोगों की मेहनत को देखकर आप नोट्स भेजते हो। देखो जो नोट्स साफ सुथरे लिखे होंगे वही TELEGRAM पर भेजे जाएंगे। अब किंग राइटिंग खराब है वो क्या गुरुजी मेरा नोट्स तो भेजो ही को नहीं, क्या भेजूँ फिर मैं अगला किन समझ में नहीं आया तो फायदों की है। तो क्या है कि मैंने जब पाँच महीने पहले बात कही थी वो आप लोगों ने साबित की है। तो ये प्रश्न को उत्तर की ओसी पहलो ही है, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। राज्य का कोई भी मंत्री मुख्यमंत्री को विश्वास पर ही पद पर रखता है। राज्य का कोई भी मंत्री है जो मुख्यमंत्री के विश्वास पर ही पद पर रहता है। राज्य स्तर का कोई भी मंत्री अपने पद पर तभी बना रह सकता है जब तक उसको मुख्यमंत्री का विश्वास प्राप्त हो। बिल्कुल बात सच्ची है। अगर कोई मतभेद हो जाए तो मुख्यमंत्री उससे त्याग पत्र मांग सकता है, ठीक है। तो बात त्याग पत्र मतभेद होता है तो मुख्यमंत्री राज्यपाल से कहकर उसका त्याग पत्र मांग सकता है। ध्यान रखना, राज्य के सभी मंत्री अपना त्याग पत्र राज्यपाल को ही देते हैं। मान लो मुख्यमंत्री जी है, आने लगे भी मंत्री काम को नहीं, वे कैसी राज्यपाल ने कैसी भाई आप इसको कहो कि त्याग पत्र दे दे और मन ने दोबारा शकल ना दिखाई, तो वो त्याग पत्र वो मुख्यमंत्री को नहीं देता है। वो त्याग पत्र हमेशा किसको देगा भाई? राज्यपाल को देगा, राज्यपाल को देगा। राज्यपाल किसको देता है? इंगली अगलो प्रश्न तैयार है, सोच लो, अभी सोच लो। राज्यपाल अपना त्याग पत्र किसको देता है, ये अपने आगे वाले में पढ़ेंगे। जो उसकी नियुक्ति करता है गुरुजी भी नहीं देगो। और बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश। भारत के संविधान का कौन सा संशोधन अधिनियम राजस्थान के मंत्री परिषद के आकार को परिसीमित करता है? बताओ। संविधान का पिचानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार नौ, संविधान पिचहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे, संविधान 89वां संशोधन अधिनियम 2003, संविधान का इक्यानवां संशोधन अधिनियम 2003। देखो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो मैं आपको बता देता हूं। A B C D D D D, भाई सही है डी। तो संविधान का इक्यानवेवां जो संविधान संशोधन हुआ 2003 में, उसके द्वारा मंत्री परिषद में मंत्रियों की कुल संख्या विधानसभा सदस्यों के 15% से अधिक नहीं होगी। कितना प्रतिशत तो अधिक को नहीं होगी? 15% से अधिक। आ बात पहली। तथा राज्य परिषद में न्यूनतम मंत्रियों की संख्या कितनी नियुक्त की गई है? 12 निर्धारित की गई है। दोनों चीज नोट कर लियो, क्योंकि स्पेस कोनी, जगह कोनी, मैं खट लिखूं तान बता रही हूं कि मंत्री परिषद में इस संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के अंतर्गत मंत्री परिषद में मंत्रियों की कुल संख्या, दोस्तों मंत्रियों की कुल संख्या विधानसभा सदस्यों का 15% से अधिक नहीं होगी। विधानसभा सदस्यों का 15% से अधिक नहीं होगी। तथा राज्य मंत्री परिषद में न्यूनतम मंत्रियों की संख्या निर्धारित कितनी की गई है? तो 12 की गई है। आ राज्य मंत्री परिषद में है, लिख दूं थाने राज्य मंत्री परिषद, ठीक है, तो ध्यान रख लियो। नेक्स्ट प्रश्न, राजस्थान में राज्य प्रशासन के विधित प्रमुख है, बताओ। इतने थार करना एक कोई जियोग्राफी का प्रश्न और पूछ लूं मैं। जियोग्राफी के प्रश्न के लिए प्रश्न है आप लोगों से, नागा पर्वत जो है उसकी सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? नागा पर्वत की। जैसे हम बात करते हैं जियोग्राफी में, भारत के अंदर हिमाचल प्रदेश को चार भागों में बांटा गया है, उसमें पढ़ते हैं ना पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, असम हिमालय, उत्तर का विशाल मैदान पढ़ते हैं, उसमें नदियों द्वारा जमा की गई जलोढ़ मिट्टी से निर्मित है वो उत्तर का विशाल मैदान है, ठीक है। उसको कितने भागों में बांटा गया है उसकी संरचना के आधार पर कई भाग आया, भाबर, तराई, फिर जलोढ़ मैदान, खादर, बांगर, ठीक है, तो वो अलग अलग आते हैं। ये रीट के अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, लेकिन आपसे प्रश्न पूछा है नागा पर्वत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी। दो प्रश्न पूछ लिए मैंने, तीन प्रश्न हो गए आज के। इस प्रश्न का उत्तर है राज्य प्रशासन के विधित प्रमुख है, तो एक नंबर इसका उत्तर होगा राज्यपाल। राज्य प्रशासन के विधित प्रमुख एक नंबर राज्यपाल होगा। राजस्थान राज्य प्रशासन के कानूनी प्रमुख राज्यपाल है। कानूनी प्रमुख कौन है भाई? कानूनी प्रमुख राज्यपाल है। दोबारा नोट कर लीजिए, राजस्थान राज्य प्रशासन के कानूनी प्रमुख राज्यपाल है। अगर हमारे से प्रश्न पूछा गया प्रशासनिक प्रमुख तो मुख्य सचिव होता है। अब बात आप पहला ही कर चुके हाँ। नेक्स्ट बात करते हैं कि राज्य संविधान के अनुच्छेद 213 के अनुसार राज्यपाल का अध्यादेश जारी करने का अधिकार है कार्यपालिकीय। यह शक्ति मंत्रिमंडल मंत्रिमंडल के परामर्श से प्रयुक्त की जाती है, केंद्र सरकार के परामर्श से, स्वविवेक से। आज तो सांस ही को नहीं आ रही करा की सिर और दुख रहे है। बताओ भाई, कार्यपालिका यह शक्ति मंत्रिमंडल के परामर्श से ही प्रयुक्त की जाती है, ये इस प्रश्न का उत्तर होगा। और ये आर्टिकल कौन सा हो जाएगा? 213, जो कि ऊपर लिखा हुआ है। ठीक है, थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ा। राजस्थान में जब पहली बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया तब राज्य के राज्यपाल थे हुकुम सिंह, जोगिंदर सिंह, संपूर्णानंद, रघुकुल तिलक। देखो, जब पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा था ना, उस समय सीएम थे, यानी हमारे जो मुख्यमंत्री थे, सीएम से मैं से लिखेंगे तो मोहनलाल सुखाड़िया आएंगे। मोहनलाल सुखाड़िया कितने वर्षों तक, कितनी बार राजस्थान के मुख्यमंत्री चुने गए, यानी कितने वर्षों तक, कितनी बार, ये सारा कमेंट करके बताओगे। कहाँ के रहने वाले हैं मोहनलाल सुखाड़िया, ये भी आप कमेंट करके बताओगे। राजस्थान में अब तक राष्ट्रपति शासन कितनी बार लगा है? चार बार लगा है। कैसे याद करना है? देखो, एक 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 एक, वेरी गुड सर जी, नौ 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 नौ। अरे गुरु जी तो की याद ही कौन करनो, अरे याद की कौन करनो। देखो छः सात आठ नौ, वो तो और ही आसान हो गयो। अब अब याद करना है सात सात जीरो दो, ठीक है, ये चार बार राष्ट्रपति शासन लगा है और उस समय राज्यपाल थे संपूर्णानंद और मुख्यमंत्री कौन है भाई? मोहनलाल सुखाड़िया। अब तक कितनी बार लगा है? चार बार। तो एक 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 कॉमन है, नौ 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 कॉमन है, फिर छः सात आठ नौ कॉमन है, उसके बाद में सात सात जीरो दो। ये नारायण जी सर का वीडियो देख लेना, उन्होंने ट्रिक से भी समझाया है। राज्यपाल अपना त्याग पत्र संबोधित करता है। देखो मैं थाने बतायो नहीं, आगे प्रश्न आओ, मैं झूठ कौन बोलूं थार सागे, थान लाग तो सी। इस प्रश्न का उत्तर है कि प्रधानमंत्री को, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति को। सर जी क्या बताने ला रहे हो मानते, पहला ही उत्तर बता दियो, बिल्कुल राष्ट्रपति को। राज्यपाल अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को देता है, क्योंकि राज्यपाल की नियुक्ति भी अगर पूछा जाए इसकी नियुक्ति कौन करता है, नियुक्ति कौन करता है? तो भी राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। लेकिन अगर यह प्रश्न आ जाता है कि राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है, तो उसको शपथ दिलाता है हाई कोर्ट का, हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश। वर्तमान राजस्थान हाई कोर्ट में कितने मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीश हैं, कमेंट करके बताएं। और भारत में सुप्रीम कोर्ट के भी बताने हैं। तो ये किसको शपथ दिलाता है भाई? शपथ दिलाता है किसको? राज्यपाल को। और इस प्रश्न का उत्तर क्या हो गया? राष्ट्रपति। दोनों चीज होगी। प्रश्न आप लोगों से है, राजस्थान हाई कोर्ट में कितने मुख्य न्यायाधीश हैं और कितने अन्य न्यायाधीश हैं, सुप्रीम कोर्ट में कितने हैं, भारत में कुल कितने हाई कोर्ट हैं, यह भी आपको बताना है, क्योंकि राजस्थान पुलिस में प्रश्न पूछा हुआ है ये। राजप्रमुख के पद को राज्यपाल का पदनाम कब मिला? अब जिन्होंने एकीकरण वाला वीडियो देखा है बंद तो ये प्रश्न को उत्तर ध्यान है। बताओ राज्यपाल का पदनाम कब मिला? बताओ भाई। आज तो जाता लगा मन लगे, काल की क्लास होएगी कोनी होएगी, TELEGRAM पर बता दे श्याम। राज्य प्रमुख के पद को राज्यपाल का पदनाम कब मिला? 1956, 1949, 1950, 1956। अरे भाई इनको उत्तर के बताओ भाई, अब था <laughs> दो बार 1956 आ गयो तो दो बार ही उत्तर कर लियो, आ लियो। ठीक है। राजस्थान के पहले राज्यपाल कौन थे? देखो राज्यपाल का पदनाम कब मिला था? जब राजस्थान के अंदर बात करा तो आप 1 नवंबर 1956 की बात करांगा। एक नंबर, एक नवंबर 1956, 1 नवंबर आता है तो राजस्थान का स्थापना दिवस होता है। क्या होता है? स्थापना दिवस। अगर राजस्थान दिवस आए तो 30 मार्च और राजस्थान स्थापना दिवस आए तो 1 नवंबर। इस समय मुख्यमंत्री थान पतो ही है मोहनलाल सुखाड़िया, और राज्यपाल थे उनका नाम था गुरुमुख निहाल सिंह। क्या नाम था भाई? गुरुमुख निहाल सिंह। वर्तमान में कौन है राज्यपाल, ये भी कमेंट करो, करंट का प्रश्न है। गुरुमुख निहाल सिंह। बताओ भाई कौन है, मन तो ध्यान को नहीं, कोई कलराज मिश्र है कि कल्याण सिंह, मैं थोड़ा भोलो हूं तो मैं भूल जाऊं, थे ही बताओ कि गुरुमुख निहाल सिंह 1 नवंबर 1956 को अजमेर राजस्थान का 26वां जिला बना था। कौन सा जिला बना था भाई? 26वां जिला बना था। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपबंध करता है प्रत्येक राज्य के लिए राज्यपाल होगा? आज तो मन ऐसे कर रहा है कि फटाफट वीडियो समाप्त हो जाए, लेकिन क्या करूं, प्रश्न ही बहुत है। बताओ भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपबंध करता है प्रत्येक राज्य के लिए राज्यपाल होगा? अनुच्छेद एक सौ तिरपन, छप्पन, पचपन, एक सौ चौसठ। बताओ। राज्यपाल होगा अनुच्छेद एक सौ तिरपन, सही है इस प्रश्न का उत्तर। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। विधानसभा चुनाव में अस्पष्ट बहुमत के कारण राजस्थान में राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ? विधानसभा चुनाव में अस्पष्ट बहुमत होने के कारण राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ? राष्ट्रपति शासन चार बार लागू हुआ, आप बात आप कर चुके हैं, सारा का सारा चारों क्रम लिख रहा है। पहली बार कब हुआ? उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ। उस समय विधानसभा में बहुमत न मिलने के कारण राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था। राजस्थान के सीएम मोहनलाल सुखाड़िया थे तथा राज्यपाल संपूर्णानंद थे। कौन थे? संपूर्णानंद। आप बात भी कर चुके हैं। नेक्स्ट प्रश्न, राजस्थान में आखिरी बार जब राष्ट्रपति शासन लगाया गया तब यहाँ के राज्यपाल कौन थे? अब राष्ट्रपति शासन वाला प्रश्न ही पूरा कंप्लीट हो गया। देखो पहली बार तो आपको पता ही है संपूर्णानंद थे, ठीक है। संपूर्णानंद के बाद में वेदपाल, वेदपाल त्यागी, उनके बाद में रघुकुल तिलक, और चौथे कौन थे? चेन्ना स्वामी रेड्डी। तो इसमें अंतिम बार पूछा है शायद, ये देखो आखिरी बार पूछा है, तो चेन्ना स्वामी रेड्डी इसका उत्तर हो जाएगा। यानी पहली बार संपूर्णानंद, दूसरी बार वेदपाल त्यागी, तीसरी बार रघुकुल तिलक, चौथी बार चेन्ना स्वामी रेड्डी। संपूर्ण वेद वेद पढ़कर रघु चैन से सो गया। ट्रिक क्या हो जाएगी? संपूर्ण वेद पढ़कर रघु चैन से सो गया। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। निम्न में से किस समिति की सिफारिश के आधार पर भारत में पंचायती राज का उदय होता है? सादिक अली समिति, बलवंत राय मेहता समिति, सिंघवी समिति या थुंगन समिति। जिन्होंने पुराना राज्य व्यवस्था वाला वीडियो नहीं देखा है वो एक बार वहां पर जाकर वीडियो जरूर देख ले, क्योंकि यह प्रश्न वहां पर जरूर बताया गया है मेरे द्वारा। इस प्रश्न का उत्तर है, क्योंकि तबीयत खराब है तो जल्दी से इसको समाप्त करते हैं। बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन में यह समिति आई थी तथा इसी की सिफारिशों पर पंचायती राज लागू किया गया था। क्या लागू किया गया था भाई? पंचायती राज, ये लिखा हुआ है। पंचायती राज का उद्घाटन कब हुआ था? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को हुआ था। किसके द्वारा किया गया था? बगदरी गांव नागौर में किया गया था। नागौर के ताऊसर, नागौर री मेथी बहुत प्रसिद्ध है। मैं गया था नागौर एक बार, तो वहाँ बुटाटी धाम गए थे चतुरदास जी महाराज, तो वहाँ बस स्टैंड के पास चाय वाला था उसके पूछा भाई कि बुटाटी धाम जाना है, तो वो क्या बोलता है, हूँ थाने पिटा दूँ। मैं क्यों यार भाई मैं कहीं करियो इसो जो तू माने पिटा दी, हक बाहर वाली गाड़ी आई हूँ थाने पिटा दूँ, ठीक है थे तो घेवर लो, और थाका घेवर का चक्रा मन तो डर लागण लाग रहा है कि तू मन पिटा दी। तो बाद में बोला सर जी मैं थाने पिटाऊं नहीं, मैं थाने बिठा दूँ, बिठा दूँ। तो बहुत बढ़िया लगा। ठीक है, नागौर रा घेवर ताऊ सर री पान में थी, बगदरी नागौर और जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, तिहत्तरवें संविधान संशोधन ने कौन से अनुसूची को संविधान में जोड़ा था? छह, सात, नौ, ग्यारह। बताओ। अनुसूचियों का एक नारायण जी सर का वीडियो है, वो वीडियो पूरा देख लेना। जिन जिन विद्यार्थियों ने देखा है वो जिंदगी में कभी अनुसूची नहीं भूलेंगे। ये मैं आपको कह रहा हूँ, एक सौ एक परसेंट वादे के साथ कह रहा हूँ कि जिन्होंने नहीं देखा एक बार जरूर देख ले उस वीडियो को पूरा। अगर आप भूल जाओ तो मेरे को कमेंट कर देना कि गुरुजी नहीं बहुत बढ़िया कोनी समझ में कोनी है क्या पढ़ा है। राजस्थान पुलिस पटवार रीट वाले तो जरूर देख लेना, आप भूलोगे नहीं। इस प्रश्न का उत्तर है ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवें संविधान संशोधन में जोड़ी गई है। ये किससे संबंधित है? ये पंचायती राज से संबंधित है। किससे संबंधित है भाई? पंचायती राज से। ये प्रश्न भी पुराना राज व्यवस्था वाला पेपर हुआ है, उसके अंदर आया हुआ है। कितने विषय दिए गए हैं इसमें? उनतीस विषय दिए गए हैं। कितने विषय दिए गए हैं? उनतीस विषय दिए गए हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो को शेयर कर देना ज़्यादा से ज़्यादा। ये आज मैं आपको बता रहा हूँ कि अपना जो परिवार है वो अट्ठासी हज़ार का हो चुका है। अब अपने को बारह हज़ार की और ज़रूरत है। जैसे ही बारह हज़ार लोग और जुड़ते हैं, अपने रीजनिंग की क्लासें और मैथ की क्लासें शुरू कर देंगे, जियोग्राफी की भी, एग्रीकल्चर, लाइब्रेरियन वाली सारी शुरू कर देंगे। लेकिन एक लाख होने पर, क्योंकि किसी ने मुझे ये कहा है कि सर ज़्यादा क्लासें लगाने से आपके सब्सक्राइबर कम हो जाते हैं, और वो बिल्कुल सही कहा उन्होंने। इसलिए कम हो जाते हैं क्योंकि दूसरी क्लासेस के वीडियो को आप देख नहीं रहे हो और दूसरी क्लासेस के वीडियो नहीं देख रहे हो तो उसका जो टाइम पीरियड है वो बहुत कम आ रहा है। इसके कारण क्या करता है कि यूट्यूब सब्सक्राइबर को कम कर देता है। और वीडियो आप जितना ईमानदारी के साथ शेयर नहीं करोगे या सब्सक्राइबर नहीं कराओगे तो देखो ये एक लाख होने बहुत मुश्किल हो जाएंगे। मेरा टारगेट यही था कि इस महीने में ये एक लाख पूरे हो जाएंगे और एक लाख पूरे होने के बाद में अपने एक अच्छे यूट्यूबर भी हो जाएंगे और अपना नाम भी हो जाएगा, भाई एक लाख सदस्य हैं, विधायकगण वोट है बिता आपा भी सदस्य ले रखे हैं। अब देखो संविधान की अनुसूचियाँ 2.5 मिलियन लोगों ने देखा है। बबीता मैडम है कोई आईसीएस कोचिंग में, तो थे नारायण जी और देखियो मारला तो देखो अभी तो एक लाख चौंतीस हजार अठ तो पच्चीस पच्चीस लाख लोग देखे, मारला तो डेढ़ लाख ही देख रहे हो। मतलब कि नाराज हूँ मैं थार सागर। ये प्रजामंडल का वीडियो है, देख लेना। और ये देखो थे, ये मेरा शुभ चिंतक है, क्योंकि शुभ चिंतक होना भी बहुत ज़रूरी है। ये तो अपना घर का आदमी है और अशुभ चिंतक है, जो वीडियो पूरा देखते हैं और देखने के बाद में अनलाइक करते हैं, भाई हम नोट्स बना लिया काम हो गया, तो नौकरी कौन लगोगा, ध्यान रख लियो। ठीक है, दूसरा प्रश्न आप लोगों से पूछता हूँ मैं, ये इस प्रश्न का उत्तर आपको बताना है। ये मैंने कम्युनिटी पोस्ट पर भी डाल रखा है कि इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। मोस्ट डिफिकल्ट पजल ऑफ 2017 का है, 2020 चल रहे, तीन साल हो गया। और जो आज का लास्ट प्रश्न है वो ये है। मैंने कहा था कि आई टेस्ट लूँगा मैं, ये लिखा हुआ आई टेस्ट यूपी बावन वाला, इसमें है where is the mobile, mobile कहाँ पर है ये बताना है आपको। बताओ, जूम करूँगे, लो जूम करें तो की और ही दिख गयो गुरुजी। ठीक है, तो कुछ और नहीं है, ये वेयर इज द मोबाइल आपको ढूंढना है, इसमें कहाँ पर है। तो भाई थाने बता दूँ मोबाइल थारा हाथ के माई है और खटे को नहीं। ठीक है, राम राम सगलान, गुड नाइट, कल फिर मिलते हैं। जिंदा रहे तो मिलांगे लखवारी, वरना दिलों पुलाई ना। जय हिंद, जय भारत।